नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वृश्चिक राशि वालों। आज हम आपके साथ साझा करेंगे आपकी जोड़ी किसके साथ अच्छी जमेगी और वो कौन सी राशियाँ हैं जिनसे विवाह करना अच्छा होता है, कौन सी राशियाँ हैं जो धोखा देती ही देती हैं, चाहे आज दे या कल दे। आखिर उन तमाम परेशानियों से बचने के रास्ते क्या हैं। तमाम चर्चाएँ जारी है, वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। जो वृश्चिक वाले होते हैं प्यार में जुनून की हद तक पड़ते हैं, यानी संपूर्ण त्याग कर जाने वाले प्यार में बहुत ही कोमल हृदय के, ऊर्जावान, सेंसिटिव और सुखों को भोगने वाले होते हैं। प्यार देने में होता है क्योंकि देखिए प्यार का मतलब होता है समर्पण, और प्यार में संपूर्णता आपसी समझ से ही आती है। तो जुनून के एक जुनून के हद तक प्यार करना ये आप करते तो हैं, पर कहीं ना कहीं संपूर्णता, आपसी समझ थोड़ी सी आपको सीखनी चाहिए। देखिए वृश्चिक वाले जो होते हैं, पहले अगर हम आपके बारे में जानना चाहें तो थोड़े से रहस्यमयी व्यक्तित्व के स्वामी हैं, बड़े ही भावुक हैं, आकर्षक तो होते ही हैं। इनके जीवन के बारे में बहुत कुछ देखिए, वैसे तो वृश्चिक वाले रहस्य और उलझन को लिए हुए होते हैं। ये भले ही बहुत ही सरल हैं लेकिन दिखते रहस्यमयी हैं। कभी इनको समझ पाना इनके चेहरे के भाव भंगिमा से बहुत ही मुश्किल होता है और ये भी हमेशा दूसरों को संदेह की नज़र से देखते हैं। वैसे तो बड़े स्वाभिमानी होते हैं और अपने स्वाभिमान की रक्षा करना भी जानते हैं। अगर किसी ने इन्हें छेड़ा तो छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि इनका प्रतीक चिन्ह ही बिच्छू है। अब डंक तो लगाएंगे। अपने कर्तव्यों को पूरी तरह से पालन करना इन्हें आता है। इनके अंदर, इनके जो एक दिल में गहराई में असुरक्षा की भावना हमेशा होती है, क्योंकि इनको लगता है जैसे हर कोई इनके पीछे षड्यंत्र रच रहा है, लगता है जैसे कहीं भी इनका कोई अपना नहीं है। बहुत कुछ ये रहस्य रात छिपाए होते हैं जो शायद मृत्यु पर्यंत किसी को पता भी नहीं चलता। लेकिन इनका प्यार कैसा होता है, ये तो थी इनका व्यक्तित्व। जब किसी से प्यार करते हैं तो अपनी सारी इच्छाओं को न्यौछावर कर देते हैं और ये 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 गुण जो है ना, इनकी पूरी लाइफ में भी दिखता है। जिसके साथ भी रिश्ते में बंधेंगे बस उनके लिए ईमानदारी से निभाएंगे, विचारों को प्रकट करते हैं। इनके पसंद इनका व्यक्तित्व से झलकता है।
अब इनके लिए जो प्यार होता है वो सबसे सर्वोच्च होता है। भले ही उसको जो एक प्रदर्शित करने का तरीका है वो थोड़ा सा इनका अलग होता है, क्योंकि इनका प्यार थोड़ा सा एक अनजानी और अनछुई पहेली की तरह है। अब कभी-कभी गलत समझे जाते हैं, हालांकि हर राशि की अपने गुण होते हैं, अपनी खासियत होती है। लेकिन दूसरी तरफ ये बड़े ही प्यारे और बहुत ही सॉफ्ट नेचर के प्रेमी भी होते हैं। शुरुआत में जब शुरू शुरू किसी से प्यार होता है तो बड़े शांत रहते हैं, पर अपने प्यार को समझने के लिए, जानने के लिए ये समय भी लेते हैं। वैसे ये जो है वृश्चिक वाले एक चुंबकीय आकर्षण के मालिक होते हैं। बहुत सारे लोग लोगों के जो एक केंद्र में होते हैं, ये लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर ही लेते हैं। कई लोग इनके आकर्षण का शिकार भी हो जाते हैं और पर शायद ये उनका फ़ायदा नहीं उठाते, क्योंकि इनके लिए ये चीज़ें मायने नहीं रखती। और प्यार में इनका जो व्यवहार होता है बहुत ही सिंपल तरीके से चलता है, जो है सो है। जब इन्हें प्यार हो जाए तो पूरी तरह से ये उस प्यार के लिए कुर्बान हो जाते हैं। एक बस ये समझ लें कि मजनू की तरह बाहर से भले ही कठोर दिखें, पर अंदर बहुत सारा दर्द है, बहुत सारा प्यार है और थोड़े से आ, इनको लगता है कहीं हमारा प्यार हमसे बिछड़ ना जाए, क्या सब दिन ऐसा ही रहेगा। बहुत सारे सवालात इनके मन में चलते रहते हैं। वैसे वृश्चिक वाले जो है ना, प्यार के मामलों में अभी तक हमने जाना कि ये कैसे होते हैं, लेकिन दूसरी तरफ एक और बात जान लें, इनके जो संबंध है लोगों के साथ, प्रेम के साथ, इनके बहुत सारे दोस्त हैं, होते हैं ज़िंदगी में, ऐसा नहीं कि नहीं होते, दोस्त होते भी हैं और दिन ब दिन बढ़ते भी जाते हैं। हालांकि जीवन साथी के साथ संबंध में भी ये बहुत सरल होते हैं। तो वृश्चिक वालों का प्रेम व्यवहार थोड़ा अद्भुत होता है, थोड़ा हटके होता है, प्यार देने वाले होते हैं। अब हम जानते हैं कि वृश्चिक वालों को कौन सी राशि से बच के रहना चाहिए, कौन सी राशि है जो आपको धोखा देगा और किन से विवाह करना आपके लिए अच्छा है और कौन किन से विवाह करना खतरे की घंटी। तो तमाम बातें जारी है, वीडियो के अंत तक बने रहिए। चूँकि वृश्चिक राशि जल तत्व की राशि है और वृश्चिक वाले बड़े ही उदार भी होते हैं। अब इनका मालिक होता है मंगल। वृश्चिक वाले जो होते हैं ना, चूँकि ये भले ही किसी से भी बदला लेने की सोचे तो लेके ही रहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये भी सोचना होगा कि इनको छेड़ेंगे तो फिर ये छोड़ेंगे नहीं, लेकिन अगर प्यार करेंगे तो फिर इसका कहीं कोई सीमा नहीं है। इनको जो धोखा मिलने की संभावना होती है ना सबसे ज़्यादा, वो नौकरी और बिजनेस में, कारोबार में धोखा मिलता है। लेकिन किन से? मिथुन राशि से, कन्या राशि से और तुला राशि से। याद रखिए, मिथुन राशि, कन्या राशि और तुला राशि से नौकरी, व्यापार, कारोबार में धोखा मिलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। तो हम चूंकि बात कर रहे हैं आपके जोड़ी की, लेकिन आपको ये जानना जरूरी है कि आप किन से बचें, किन से आपको जीवन में धोखा मिलता है, क्योंकि यहाँ पर सुरक्षा कवच है ये। अब आपका अगर हम वैवाहिक जीवन की बात करें तो या तो बहुत अच्छा होता है या फिर बहुत खराब, बीच का कोई रास्ता नहीं है। और आपके लिए जो सबसे उत्तम जीवन साथी है वो है वृषभ राशि, सिंह राशि और कुंभ राशि। वैसे ये तीन जो राशि वाले हैं ये सबसे उत्तम जीवन साथी है, लेकिन कर्क, धनु, मकर, मिथुन वगैरह से बच, विवाह करने से बचिए। अब मान लेते हैं विवाह हो गया, वैवाहिक जीवन में समस्या है, तब माँ दुर्गा की खूब उपासना करें, आपके लिए बेहतर होगा। और भगवान सूर्य को नियमित रूप से जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें। तो हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।